नमस्कार, मैं मुन्ना, आप सभी का Cook With Munna अपने हिंदी चैनल में बहुत बहुत मनपूर्वक स्वागत करता हूँ। आज हम Homemade Gulkand और Gulkand Milkshake की रेसिपी एक ही वीडियो में देखने वाले हैं। वीडियो बहुत ही सिंपल तरीके से एक्सप्लेन की है, इसलिए आप यह वीडियो स्टार्टिंग से एंड तक बिल्कुल स्किप ना कीजिए। दोस्तों, अभी गर्मियाँ चल रही हो, गर्मियों में हमें ठंडा ठंडा पीने का बहुत ही मन करता है, इसलिए मैंने आपके साथ अभी Gulkand Milkshake की भी रेसिपी इसी वीडियो में शेयर की है। आप यह रेसिपी आपके घर पे ट्राई कीजिए और बच्चों से बूढ़ों तक सबको खुश कर दीजिए। चलो तो फिर ज़्यादा समय न लेते हुए टू इन वन मतलब गुलकंद और Gulkand Milkshake बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम Homemade Gulkand कैसे बनाते हैं यह देखेंगे। गुलकंद बनाने के लिए मैंने एक पैन लिया है। पैन में मैं दो कप इतने होममेड रोज़ पेटल ऐड कर दे रहा हूँ। अगर आपको रोज़ पेटल कैसे बनाते हैं मालूम ना होगा तो आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक कर सकते हैं। उसी साथ दोस्तों आप रोज़ पेटल की रेसिपी अपने चैनल के ऊपर जाके भी देख सकते हैं। वैसे हमें रोज़ पेटल में ऐड करना है एक कप इतनी शक्कर, दो कप के लिए हमें एक कप शक्कर इतनी ऐड करनी है। दोस्तों मैं गुलकंद का स्वीटनेस थोड़ा कम रख रहा हूँ, आप चाहे तो डेढ़ कप इतना शक्कर ऐड कर दे सकते हैं एज पर your choice. वैसे हमें इसमें ऐड करना है एक कप इतना पानी। अगर दोस्तों आपको कुछ भी इंग्रेडिएंट समझ में ना आए तो आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक कीजिए, उसमें मैंने सारे इंग्रेडिएंट मेंशन किए हैं। अभी हमें इन तीनों चीज़ों का अच्छे से एक स्पैचुला के सहायता से इस प्रकार से मिक्स आउट कर लेना है। अगर दोस्तों आप हमारी वीडियो इधर तक देख रहे हैं तो प्लीज़ प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बाजू में जो बेल आइकन आएगा उसे प्रेस करना ना भूलिए। यह देखिए दोस्तों, मैंने सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स आउट कर लिया है। अभी मैंने पैन को मीडियम फ्लेम के ऊपर रख दिया है। अभी हम इस गुलकंद के मिश्रण को अच्छे से मीडियम फ्लेम के ऊपर कुक करते हुए उबाल लेंगे। दोस्तों हमें गुलकंद बनाते समय एक बात ध्यान में रखनी है कि हमें गुलकंद बनाते समय गैस की फ्लेम लो से मीडियम ही रखनी है, हाई फ्लेम मत रखें, अदरवाइज अपना गुलकंद पैन को चिपक सकता है। यह देखिए दो मिनट बाद आप देख सकते हैं हमारे मिश्रण को अच्छे से उबाल आ गया है। अभी हम गैस की फ्लेम बंद कर देंगे। अभी हम इस पैन को लिड से कवर करके 10 मिनट के लिए ऐसे ही साइड में छोड़ देंगे। दोस्तों इस प्रकार से रोज पेटल उबाल के उसे ढक देने से क्या होता है, तो रोज पेटल ऐसे उबाल के ढक देने से वो अच्छे से सॉफ्ट बनते हैं और शुगर सिरप अच्छे से सोक कर लेते हैं, जिससे कि हमारा मार्केट साइड गुलकंद होममेड तैयार हो जाता है। पैन मुझे साइड में रखे हुए तकरीबन 10 मिनट हो गए हैं। अभी मैं लिड हटा दे रहा हूँ। यह देखिए 10 मिनट बाद आप देख सकते हैं मैंने आपको जैसे बताया था वैसे परफेक्टली हमारे गुलाब के पंखुड़े अच्छे से सॉफ्ट बन गई हैं, आप देख सकते हैं। अभी हम अपनी गैस की फ्लेम फिर से ऑन कर देंगे। अभी मैं हाई फ्लेम के ऊपर गुलकंद को अच्छे से मिक्स आउट करते हुए ड्राई कर दे रहा हूँ। दोस्तों अभी हमने गैस की फ्लेम हाई कर दी है, इसलिए हमें पैन में ऐसे ही गुलकंद को कंटिन्यूसली चलाना है, अदरवाइज हमारा गुलकंद पैन को चिपक सकता है। अगर दोस्तों आप हमारे वीडियो इधर तक देख रहे हैं तो प्लीज़ प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बाजू में जो बेल आइकन आएगा उसे प्रेस करना बिल्कुल ना भूलिए।
यह देखिए दोस्तों, तकरीबन दो मिनट बाद
से ड्राई हो गया है। यह देखिए, मैं इस प्रकार से गुलकंद की कंसिस्टेंसी रख रहा हूँ। मैं इधर गुलकंद को पूरी तरीके से ड्राई नहीं कर दे रहा हूँ, क्योंकि मुझे पान की टपरी पे जैसे गुलकंद मिलता है वैसे ही कंसिस्टेंसी का गुलकंद बनाना है। आप चाहे तो इसको।
दोस्तों, इस स्टेज के ऊपर कभी भी आपका गुलकंद क्रिस्टलाइज हुआ शुगर के वजह से, तभी आप इसमें आधा चम्मच इतना नींबू का रस ऐड कीजिए, जिससे कि आपका perfect market size gulkand ready होगा। अभी इस गुलकंद को हम पूरी तरीके से ठंडा कर लेंगे। यह देखिए दोस्तों, गुलकंद को मैंने पूरी तरीके से ठंडा करके एक बाउल में ट्रांसफ़र कर दिया है। यह देखिए गुलकंद का टेक्सचर देखिए, एकदम मार्केट स्टाइल आया है। वैसे ही गुलकंद की टेस्ट भी एकदम परफेक्ट मार्केट स्टाइल आई है। सो एक बार तो इस रेसिपी को ट्राई करना बनता ही है। आप यह रेसिपी आपके घर पे ट्राई कीजिए और आपके आए हुए अनुभव मेरे साथ शेयर कीजिए। अभी दोस्तों मैं Homemade Gulkand का प्रयोग करके आपको Gulkand Milkshake की रेसिपी दिखाता हूँ। Homemade Gulkand milkshake बनाने के लिए एक मिक्सर जार में ऐड करेंगे एक कप इतना ठंडा ठंडा दूध, चार से पाँच भिगोए हुए बादाम। बादाम मैंने एक घंटे के लिए पानी में सोक कर लिए थे, फिर उनके छिलके मैंने निकाल दिए हैं। उसी समय हमें इसमें ऐड करना है दो टेबल स्पून इतना Homemade Gulkand और एक टेबल स्पून इतना रोज सिरप। रोज सिरप डालना इधर ऑप्शनल है, रहेगा तो डालिए, बट बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है। वैसे मैं इसमें ऐड करना है चार से पाँच आइस क्यूब, ये भी ऑप्शनल है। अभी हम मिक्सर जार लिड से कवर करके सभी मिश्रण को अच्छे से एक मिनट के लिए चर्न कर लेंगे। यह देखिए, आप एक मिनट बाद देख सकते हैं मैंने अच्छे से अपने Gulkand Milkshake को एक मिनट के लिए चर्न कर लिया है। यह देखिए, चर्न करने से कितना क्रीमी और डिलीशियस हमारा मिल्कशेक रेडी हो गया है। अभी मैं इस तैयार मिल्कशेक को एक ग्लास में सर्व कर दे रहा हूँ। अगर दोस्तों आप हमारी वीडियो इधर तक देख रहे हैं तो प्लीज़ प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बाजू में जो बेल आइकन है उसे प्रेस करना बिल्कुल ना भूलिए। यह देखिए मिल्कशेक मैंने सर्व किया है। अभी मैं मिल्कशेक को गार्निशिंग करने वाला हूँ। गार्निशिंग के लिए मैं इस पर डाल रहा हूँ बारीक किए हुए काजू, बारीक किए हुए बादाम और थोड़ा सा पिस्ता का पूरी। आप इधर पिस्ता के स्लाइस भी डाल सकते हैं। सो यह देखिए दोस्तों, हमारा creamy delicious gulkand milkshake ready हो गया है। जल्दी से मुझे कमेंट करके बताइए कैसा दिख रहा है। सो आपको मैं दोनों रेसिपी आपको सर्व करके दिखाता हूँ। यह देखिए Homemade Gulkand और Gulkand Milkshake मैंने सर्व किया है। कैसे लगे आपको यह रेसिपी मुझे कमेंट करके बताना ना भूलिए। वैसे आपको वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक भी कर दीजिए। उसके साथ दोस्तों आप यह वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों के पास शेयर कीजिए। वैसे ही अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो प्लीज़ प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बाजू में जो बेल आइकन आएगा उसे प्रेस करना ना भूलिए। सो इस रेसिपी को एक बार तो आपके घर पर ट्राई कीजिए। So thanks for watching, thank you.